नमस्कार, आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। बड़ी खबर बिहार से आ रही है। बिहार में आपको पता होगा अभी एक्सपोस्ट पर बिहार सेंसस ट्रेंड कर रहा है, यानी जातीय जनगणना। अब दर्शकों बता दूं, आज जो रिपोर्ट आई है गांधी जयंती के अवसर पर, इस पर राजनीति गर्मा गई है। राजनीति इसलिए गर्मा गई है कि भले लालू यादव और nitish kumar का साथ Congress पार्टी और दे रही है, आम आदमी पार्टी भी कर रही है, वो साथ दे रही है, समाजवादी पार्टी भी साथ दे रही है, लेकिन जरा इसको समझिए कि आखिर क्यों भारतीय जनता पार्टी हमलावर है। जातीय जनगणना को लेकर जो रिपोर्ट आई है, एक बार मैं चाहूंगी आंकड़े आपको बताऊं। आंकड़े यही कह रहे हैं हर जगह कि वहां पर हिंदुओं की आबादी, बिहार में जो जनगणना की रिपोर्ट आज आई है, जो दो चरणों में यह जातीय जनगणना कराई गई थी, कोर्ट में इसको चुनौती दी गई थी, लेकिन आखिरकार कोर्ट ने बिहार सरकार को अनुमति दे दी कि आप जो है जातीय जनगणना बिहार में करा सकते हैं। दर्शकों, जनगणना हो चुकी है, उसकी रिपोर्ट आज आई है। उस रिपोर्ट के मुताबिक अधिकतर रिपोर्ट्स में यही सामने आ रहा है कि हिंदुओं की आबादी अगर बातचीत करें तो बिहार में इक्यावन दशमलव नौ नौ प्रतिशत का है। मुस्लिम्स की बात करें तो सत्रह दशमलव शून्य सात प्रतिशत का है। क्रिश्चियंस की बात करें, क्रिश्चियंस की आबादी बिहार में काफी कम है, मतलब समझिए ना की बराबर है, शून्य दशमलव शून्य पांच। सिख की आबादी शून्य दशमलव शून्य एक, बुद्धिस्ट की आबादी जीरो दशमलव जीरो जीरो, जैन्स की जीरो दशमलव नौ छह। अब देखिए, ये है पूरी आबादी की लिस्ट, कौन-कौन सी आबादी कितने प्रतिशत पे है। हर जगह यही दिखाई दे रहा है कि हिंदुओं की आबादी बिहार में सबसे ज्यादा है और इसी को लेकर BJP मुद्दा भी बना रही है। आपको बता दें कि Lalu Prasad Yadav हमेशा ही, देखिए हमेशा ही जातीय जनगणना के आधार पर राजनीति करने के लिए मशहूर हैं। अब ये कहा जा रहा है कि एक का कार्यकाल पंद्रह साल का, एक का कार्यकाल अठारह साल का, लालू यादव का पंद्रह साल का, nitish kumar का अठारह साल का। तो इन दोनों के कार्यकाल को जोड़ा जाए तो कहीं ना कहीं नीतीश और लालू की सरकार बिहार में चमकती रही है। आपको बता दें, बिहार में जातीय समीकरण को लेकर ही Lalu Prasad Yadav की राजनीति टिकी रही है और एक बार फिर से वही ब्रह्मास्त्र Lalu Prasad Yadav छोड़ना चाहते हैं। पहले भी बोला था कि कोई भी मना कर ले, BJP मना कर ले, हम तो करवाएंगे। अब मैं आपको बता दूं कि भाजपा इस पर हमलावर है। Cabinet minister Giriraj Singh, fire brand नेता भारतीय जनता पार्टी के, गिरिराज सिंह ने कह दिया कि ये भ्रम फैलाने का काम है। आज तक ये रिपोर्ट क्यों नहीं दिया? अपने शासनकाल का रिपोर्ट सौंपे नीतीश बाबू और Lalu Prasad Yadav. गिरिराज सिंह ने एक कॉन्फ्रेंस में कहा, मीडिया कर्मियों से बातचीत करते हुए, कि अपने शासनकाल का रिपोर्ट कार्ड nitish kumar और Lalu Prasad Yadav सौंपे, एक का पंद्रह साल का, एक का अठारह साल का। इसी के आधार पर ये राजनीति करते आते हैं, ये भ्रम फैला रहे हैं, ये जाति के आधार पर बिहार में जनसंख्या को बांटना चाहते हैं केवल और केवल अपने राजनीतिक लाभ के लिए। आज तक ये क्यों नहीं बता पाए कि इन्होंने सारी जातियों के लिए क्या कहा। सम्राट चौधरी BJP के ऐसे नेता बिहार में जो एक बार गरजते हैं तो आपको बता दें वहां कहा जाता है विपक्षी सन्न हो जाते हैं। सम्राट चौधरी ने भी कह दिया, सम्राट चौधरी जमकर हमलावर और कह रहे हैं सम्राट चौधरी कि ये हम इस रिपोर्ट पर अभी भरोसा नहीं कर रहे हैं, इस रिपोर्ट पर हम तब भरोसा करेंगे जब इसकी पूरी रिपोर्ट आ जाएगी, ये अभी आधी अधूरी रिपोर्ट है और तब हम इस सर्वेक्षण के आधार पर ये तय करेंगे कि आखिर ये जो जातिगत जनगणना की रिपोर्ट आई है ये वाकई सही है या नहीं। और ऐसे में केवल nitish kumar और Lalu Prasad Yadav यहाँ जाति के आधार पर लोगों को बांटकर केवल अपने पाले में वोट करना चाहते हैं और उस हिसाब से आरक्षण की बात करेंगे। देखिए दर्शकों, पहले ही नहीं है, ये बहुत पहले से ये चला रहा है बिहार की राजनीति में और कहा जा रहा है कि अगर जिस तरीके से पॉपुलेशन की बात करें, बिहार में कुल जनसंख्या तेरह करोड़ की है। और आपको बता दें एक और खबर क्या सामने आ रही है, जीएसटी कलेक्शंस की बात करें तो केवल एक हजार तीन सौ संतानवे करोड़ प्रायोरिटी अब यहां पर जातीय जनगणना को दिया जा रहा है। बताया जा रहा है बिहार एकमात्र ऐसा राज्य है जहां पर GST revenue growth negative minus five percent है। जी हां, मतलब कि देखिए विकास के कार्य वहां उतने नहीं हुए हैं, रेवेन्यू ग्रोथ माइनस फाइव में है, लेकिन इनको प्रायोरिटी क्या है तो भैया जातीय जनगणना करानी है। क्यों? केवल जात के आधार पर इसको बांट दो, अलग धर्म के लोगों को बांट दो और उस हिसाब से अपने अपने पाले में अपने अपने कोर वोटर्स को ले लो। तो देखिए nitish kumar से ज्यादा Lalu Prasad Yadav की ये रणनीति रही है और नीतीश पर दबाव बनाकर Lalu Prasad Yadav ने पूरे पूरे बिहार में जातीय जनगणना करा ली। अब मैं आपको बता दूं, यहां पर यह कहा जा रहा है कि इससे भारतीय जनता पार्टी को एक अलग काट ढूंढनी पड़ेगी, क्योंकि देखिए जातीय जनगणना के आधार पर भारतीय जनता पार्टी की कई दांव पेच फंसे हुए हैं। बार बार यही बताया जा रहा है कि हिंदुओं की आबादी सर्वाधिक है। अब सर्वाधिक हिंदुओं की आबादी में ऐसा नहीं है, हिंदू भी अलग अलग यहाँ पर बता दें जातियों में बटे हुए हैं। उस हिसाब से Lalu Prasad Yadav हिंदुओं पर भी राजनीति करेंगे। तो देखिए राजनीति वहां विकास के एजेंडे पर नहीं हो रहा है, राजनीति वहां पर ये बातों पर नहीं हो रहा है कि सामाजिक मुद्दे क्या हैं, आर्थिक मुद्दे क्या है। आपको मैं ये भी बता दूं, सम्राट चौधरी और गिरिराज सिंह ने एक ही बात कही कि आखिर जाति के आधार पर nitish kumar वो रिपोर्ट कार्ड क्यों नहीं सौंप रहे हैं, जब जनगणना पहले भी हुई थी तो कितने प्रतिशत आबादी को उन्होंने रोजगार दिए और उनके जितनी कठिनाइयां थी उसको सुलझाया है, कठिनाइयों से उन लोगों को निकाला है, पिछड़ों को आरक्षण देकर यहां पर उनके विकास के लिए कार्य किए हैं, हमें तो वो रिपोर्ट चाहिए। ये कहा है कैबिनेट मिनिस्टर गिरिराज सिंह ने। गिरिराज सिंह पहली बार नहीं है जब वो हमलावर हैं, बार बार गिरिराज सिंह इस बात को लेकर हमलावर रहते दिखाई दे रहे हैं। आगे मैं आपको बता दूं, Sushil Modi भी कह रहे थे कि राज्य सरकार को उन्होंने सुझाव दिया था कि बिहार सरकार को कर्नाटक और तेलंगाना टीम भेजकर अध्ययन कराना चाहिए कि इन दोनों राज्यों में किस प्रकार जातीय जनगणना कराई गई थी। साथ में इस बात पर भी ध्यान देना चाहिए कि 2011 की सामाजिक आर्थिक जातीय जनगणना में क्या त्रुटियां थी और केंद्र सरकार जाति के आंकड़ों को सार्वजनिक नहीं करा पाई। देखिए त्रुटियां इसमें बताई जा रही है, इसी वजह से सम्राट चौधरी हमलावर हैं सम्राट चौधरी ने कह दिया ये रिपोर्ट तो सही है नहीं, ये बिहार में कुछ षड्यंत्र चलाने की कोशिश कर रहे हैं नीतीश और लालू की साठगांठ। Congress पार्टी साथ आ गई है, समाजवादी पार्टी साथ आ गई है, आम आदमी पार्टी के संजय सिंह कह रहे हैं प्रधानमंत्री इसके खिलाफ क्यों है। देखिए इनके पास यही मुद्दा है, इनके पास कास्टिज्म करके ये राजनीति को चमकाना चाह रहे हैं, ऐसा BJP आरोप लगा रही है। खैर आरोप प्रत्यारोप का अब दौर देखिए शुरू हो चुका है और ये अंत तक चलेगा जब तक कि 24 लोकसभा चुनाव के रिजल्ट नहीं आ जाए। उसके बाद भी देखिएगा आप कि जब चुनाव आ जाएंगे तो आरोप प्रत्यारोप सबसे ज्यादा दिखाई देंगे और यही राजनीति का अहम मुद्दा होने वाला है। और इसी हिसाब से आंकड़ों के हिसाब से यहां पर आपको बता दें कि इनकम्प्लीट रिपोर्ट इसको बताया जा रहा है कि ये रिपोर्ट सही नहीं है, ये आधी अधूरी रिपोर्ट है। देखिए Lalu Prasad Yadav ने क्या कहा, Lalu Prasad Yadav ने एक्स पोस्ट पर लिखा है, आज गांधी जयंती पर इस ऐतिहासिक क्षण के हम सब साक्षी बने हैं। BJP की अनेकों साजिश, कानूनी अड़चन और तमाम षड्यंत्र के बावजूद आज बिहार सरकार ने जाति आधारित सर्वे को रिलीज किया। ये आंकड़े वंचित, उपेक्षित गरीबों को समुचित विकास और तरक्की के लिए समग्र योजना बनाने और हाशिए के समूहों को आबादी के अनुपात में प्रतिनिधित्व देने में देश के लिए नजीर पेश करेंगे, ये कहा है। जातिगत जनगणना की रिपोर्ट आने पर Lalu Prasad Yadav आगे लिख रहे हैं, सरकार को सुनिश्चित करना चाहिए कि जितनी जिसकी जनसंख्या उतनी उसकी हिस्सेदारी हो। हमारा शुरू से मानना है कि राज्यों के संसाधन पर न्याय संगत अधिकार सभी वर्गों का हो। ठीक है, सभी वर्गों का अधिकार है, लेकिन आखिर Lalu Prasad Yadav को भी ये जवाब जरूर देना चाहिए कि आखिर क्यों केवल विकास का मुद्दा छोड़ दीजिए, केवल जातिगत मुद्दा के आधार पर Lalu Prasad Yadav वहां पर शेर बनते रहते हैं, मतलब शेर बने रहे, मतलब आसीन रहे, अपने पद पर मुख्यमंत्री रहे हैं और देखिए इतने साल तक राज किया बिहार में। और इसी बात की गवाही BJP मांग रही है कि रिपोर्ट कार्ड पेश करिए कि आखिर आपको आपने बिहार को कितना आर्थिक समृद्ध बताया। आपको बता दें दर्शकों, आंकड़ों के हिसाब से बिहार पिछड़ता जा रहा है। रेवेन्यू ग्रोथ की भी आप मैंने आपको बताया माइनस फाइव नेगेटिव में चल रहा है। तो ये सब रिजल्ट्स nitish kumar और Lalu Prasad Yadav नहीं देख रहे हैं, केवल जातिगत जनगणना बताकर वहां पर समाज को, मुद्दे को भटकाना चाह रहे हैं, ऐसा BJP आरोप लगा रही है। और यही पूरे आंकड़े थे जो मैंने आपको विस्तार पूर्वक बता दिया। मैं चाहूंगी अब आपकी राय, क्या लगता है, क्या वाकई जातिगत जनगणना के आधार पर यहां पर BJP के लिए काट बने हैं नीतीश और लालू, या फिर जातिगत आधार पर जनगणना कराकर कोई फायदा इन्हें राजनीति का नहीं होने वाला है? सम्राट चौधरी ने कह दिया कि हम सत्ता में आने वाले हैं बिहार में। अब बिहार की जनता तय करे, आपकी राय जरूर सुनिश्चित करें। बहुत शुक्रिया।